नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Infinix GT 10 Pro vs Vivo T2 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो 10 Pro में 6.4 इंच जबकी T2 Pro 5G में 6.46 इंच की लेंग्थ मिलती है विडि की बात करें तो 10 Pro में 2.98 इंच जबकी T2 Pro 5G में 2.94 इंच की विडि मिलती है जोकी 10 Pro से कम है बात करें थिकनेस की तो 10 Pro में 0.32 इंच जब की T2 Pro 5G में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं weight की तो 10 Pro में 187 ग्राम्स जब की T2 Pro 5G में 175 ग्राम्स का weight देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों phone में same ही AMOLED की display मिलती है aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो 10 Pro में 6.67 इंच जब की T2 Pro 5G में 6.78 इंच मिलती है display resolution 10 Pro में 1080 by 2460 और T2 Pro 5G में 1080 by 2400 मिलता है screen to body ratio 10 Pro में 85.85 प्रतिशत जब की T2 Pro 5G में 90.42 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो 10 Pro में 403 प्रतिश प्रतिश जब की T2 Pro 5G में 388 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशताएं की जोकी mobile phone का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें main camera की तो 10 Pro में 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है और T2 Pro 5G की बात करें तो इसमें 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो कैमरा की तो 10 प्रो में 11 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और T2 प्रो 5G की बात करें तो उसमें 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो 10 Pro में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और T2 Pro 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो 10 Pro में Mali G77 MC9 जबकि T2 Pro 5G में Mali G610 MC4 मिलता है चिप सेट की बात करें तो 10 Pro में MediaTek Dimensity 8050 MT6893 और T2 Pro 5G में MediaTek Dimensity 7200 MT6886 मिलता है बात करें RAM की तो 10 Pro में 8 GB की RAM मिलती है जबकि T2 Pro 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB 8 GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते है वो 10 Pro में 256 GB की Storage मिलती है जबकि T2 Pro 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 256 GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो 10 Pro में Up To 1 TB जबकि T2 Pro 5G में नहीं है Operating System दोनों फोन में Android V13 देखने को मिलती है Battery 10 Pro में 5000 mAh जबकि T2 Pro 5G में 4600 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 2. Colors Option देखने को मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो 10 Pro में एक ही Variant देखने को मिलता है जो की 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 24,990 रूपीस में मिल जाता है वही अगर बात करें T2 Pro 5G की तो उसमें 2 Variant देखने को मिलते है जो की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 23,999 रूपीस 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 24,999 रूपीस में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फाइदे और नुकसान की तो Infinex GT 10 Pro में 8 फाइदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Vivo T2 Pro 5G की तो उसमें 7 फाइदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में 10 Pro आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में 10 Pro आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Moto G84 है दुसरा Samsung Galaxy F34 5G है तीसरा Samsung Galaxy A15 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर phone की बात करें तो उसमें Realme 11 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना